पाठ तीन, कौआ और बंदर। बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल में बरगद का एक पेड़ था। इस पेड़ पर एक कौआ अपने परिवार के साथ रहता था। कौओं ने उस पेड़ की एक मज़बूत शाखा पर एक सुंदर और मज़बूत घोंसला बनाया हुआ था। इसी पेड़ पर एक आलसी बंदर भी रहता था। उसका अपना कोई घर नहीं था। वह कभी एक शाखा पर सोता तो कभी दूसरी शाखा पर। एक रात मौसम बहुत ख़राब हो गया और कड़कड़ाती बिजली चमकने लगी। बारिश के तूफ़ान ने सब कुछ धो डाला। मैदान में थोड़ी भर भी जगह नहीं बची थी। सब तरफ़ पानी ही पानी भर गया। इस तेज़ बारिश में भी कौवे का परिवार सुरक्षित था। वे अपने घोंसलों में आराम से बैठे रहे, लेकिन बंदर अपने लिए कोई सुरक्षित स्थान नहीं खोज पा रहा था। वह पूरी रात ठंड से कांपता रहा। कौआ अपने घोंसले से उस असहाय बंदर को रात भर देखता रहा। अगली सुबह कौआ बंदर के पास आया और बोला, मित्र, तुम देखने में बलवान और स्वस्थ लगते हो। अपने रहने के लिए तुम कोई घर क्यों नहीं बनाते? हमें देखो, इस आंधी तूफ़ान में हमारे इस सुंदर और मज़बूत घोंसले ने हमारी रक्षा की। आलसियों की तरह बिना किसी उद्देश्य एक शाखा से दूसरी शाखा पर भटकते रहते हो। भगवान ने तुम्हें दो हाथ दिए हैं, उनका उपयोग करो। बंदर ने कौवे की बात सुनी तो चिढ़ गया। वह बोला, तुम मूर्ख काले कौवे, तुम्हारा साहस कैसे हुआ मुझे सलाह देने का कि मैं जीवन में क्या करूँ, क्या ना करूँ? लगता है तुमने अपनी शिष्टता खो दी है। दूसरों से कैसा व्यवहार करना चाहिए, यह मैं तुम्हें अवश्य सिखाऊँगा। यह कहकर बंदर ने बहुत ही गुस्से में पेड़ की डाल को तोड़ा और कौवे के घोंसले को मार मार कर ज़मीन पर गिरा दिया। घोंसले के टुकड़े हो गए और उसके अंडे बारिश से भीगी धरती पर जा गिरे। कौआ वहाँ से अपनी जान बचाकर भागा। वह अपने अंडों के टूट जाने पर फूट फूट कर रोने लगा। धन्यवाद।